दोस्तों आपका फिल्मी मीजा चैनल में स्वागत है इस वीडियो में हम बात करेंगे नानी और केर्टी सुरिश स्टारर फिल्म दसरा के 21 दिन के बॉक्स ओफिस कलेक्शन के बारे में उससे पहले दोस्तों अगर आप फिल्मी मीजा चैनल पर पहली बार आए हो तो फिल्मों के बॉक्स ओफिस रिपोर्ट जानने के लिए फिल्मी मीजा चैनल को सब्सक्राइब करके वीडियो को लाइक कर दीजिए दोस्तों वीडियो को स्कीप न करे वीडियो को अंतक देखें बिना टाइम, बेस्ट ये वीडियो को शिरू करते हैं दोस्तों आपको बता दूं कि नानी और केर्थी सुरिश स्टार ये फिल्म 30 मार्च से सिनेमा घरों में दिखाया जा रहा है दस्रा मूवी को इंडिया में लगबग 2710 स्क्रीन पर रिलीज किया गया था ये एक एक्शन थ्रीलर मूवी है इस मूवी का निर्देशन श्रीकांत ने की है दस्रा मूवी की बजट की बात करे तो इस मूवी की बजट 65 करोड रुपए बताया जा रहा है फिल्म के कलेक्शन की बात करें तो नानी और किर्थी सुरेश स्टार फिल्म दस्रा को आई पील की वज़े से काफी ज्यादा नुकसान उठाना पड़ रहा है IPL की वज़े से नानी और केड़ी सुरेश की फिल्म दसरा के इविनिंग और नाइट के कलेक्शन में गिरावच आ जाती है जिसका सीधा असर फिल्म के कलेक्शन पर दिखाई दी रहा है इसके बावजूद नानी और केड़ी सुरेश की ये फिल्म बॉक्स ओफिस पर जबरदस्ट प्रदर्शन किया है दोस्तों आपको बता दूं कि ये मुवी पहले दिन बॉक्स ओफिस पर शानदार प्रदर्शन करते हुए 23 करोड 20 لاक रुपे की कमाई कर ओपनिंग ली थी अगर बात करें इस मुवी के पहले वीक के कलेक्शन के बारे में तो ये मुवी पहले वीक में बॉक्स ओफिस पर जबरदस्ट प्रदर्शन करते हुए 59 करोड 10 लाक रुपे का का दुर जबकि यह मूवी दूसरे वीक में बॉक्स ओफिस पर आट करोड़ी कीस लाख रुपए का कलेक्शन किया है। जबकि यह मूवी दिन्यानी रिलीज के तीसरे मंगलबार को बॉक्स ओफिस पर पचीस लाख रुपए का कारोबार करने में सफल रही है। जबकि यह मूवी दिन्यानी रिलीज के तीसरे बुदवार के दिन के कलेक्शन के बारे में तो अभी तक जो उक्यूपेंसी रिपोर्ट आ रही है उसके अनुसार यह मूवी 21 दिन्यानी बुदवार को बॉक्स ओफिस बर लगभग 20 लाख रुपए की कमाई करती हुई नजर आई होगी वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें शेर करें और फिल्मों के बॉक्स ओफिस रिपोर्ट जाने के लिए फिल्मी मीजा चैनल को सब्सक्राइब करें दोस्तों वीडियो को देखने के लिए धन्यवाद